A very good morning to all of you. A very good morning to all of you. I hope you all are fine. Welcome to Shaz Biology. देखिए, आज से हम लोग ना चैप्टर मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं class 9th के चैप्टर्स को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो के, सबसे पहले जो हम चैप्टर पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे why do we fall ill. Why do we fall ill को पढ़ने का मस-, मकसद क्या है पहले, वो इसलिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसका क्या है, इसका आपकी लाइफ के ऊपर भी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, है ना। आप इससे बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं जो अपनी लाइफ के ऊपर अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप काफ़ी हद तक बीमारियों से बच सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर why do we fall ill start करते हैं। चलिए ठीक है, सबसे पहले health. Health क्या होता है? एक पर्सन क्या सिर्फ उसको कोई बीमारी नहीं है तो क्या वो healthy में इंक्लूड किया जाता है? मतलब क्या होता है health? ठीक है, तो देखिए health is a complete state of physical, mental and social wellbeing. एक इंसान की कंप्लीट वो होती है, कंप्लीट स्टेट होती है, ठीक है, फिजिकल की, मेंटल की, सोशल वेलबींग की। अब आपको ये समझना है कैसे। देखिए, कोई इंसान फिजिकली फिट है, मान लीजिए डोले शोले बने हुए हैं, सिक्स पैक ऐप बना हुआ है, आपने कहा अरे भैया बड़ा healthy पर्सन है ये तो, ये तो बहुत healthy दिख रहा है, बट it doesn't mean कि ये वो healthy है। वो हाँ ये ठीक है कि उसे कोई बीमारी नहीं है तो वो आपको दिख रहा है कि हाँ उसकी पर्सनालिटी बहुत अच्छी मेंटेन है, फिजिकल अपीयरेंस उसका बहुत अच्छा है, ठीक है, मगर उसे कोई एक छोटी सी बात बोलता है और वो बस दो मिनट में लड़ने खड़ा हो जाता है, ठीक है। तो उस केस में क्या वो मेंटली फिट है? क्या उसको, अ, मेंटल स्टेबिलिटी है उसके अंदर? ये भी मैटर करता है ना। आप एक क्लासरूम में देखिए ना कितने सारे बच्चे होते हैं, कुछ तो दो चार ऐसे होते हैं जो जिनको रोज़ डांट पड़ती है बट उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। कुछ ऐसे इतने सेंसिटिव बच्चे होते हैं कि उन्हें ज़रा सा कुछ, ख़ास तौर पे लड़कियां, उन्हें कुछ ज़रा सा कह दो तो वो रोने लगते हैं ज़ोर ज़ोर से, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें, ज़रूरी नहीं है कि आप ये मैं, आप जो health है उसको इंक्लूड करें कि कोई दिख रहा है कि हट्टा कट्टा और बस डोले शोले हैं और जिम विम है, बॉडी वॉडी बना के बैठा है, तो आपने कहा हाँ ये तो भैया बहुत healthy पर्सन। नहीं, क्या पता आप उसे कोई ज़री सी बात करते हो और वो फ़ौरन गुस्से में आ जाता हो, आग बबूला हो जाता हो, मारने पीटने पे उतर आता हो। तो इंसान का, एक healthy इंसान का मेंटल स्टेट भी मतलब बैलेंस होना चाहिए। कैसे? जैसे उसे पता होना चाहिए ना कि कब उसे मुंह से बात करनी है, ठीक है। कहते हैं ना वो एक डायलॉग था तिरंगा मूवी का, पहले बात फिर मुला नहीं, पहले मुलाकात फिर बात और फिर ज़रूरत पड़े तो लात। तो वो वाली कंडीशन है कि पता होना चाहिए कि मुंह से भी बात कब करनी है, लड़ाई भी कब करनी है, हर चीज़ की मतलब होना चाहिए, एक बैलेंस होना चाहिए ना बॉडी के अंदर। ये नहीं कि किसी ने ज़रा सा कुछ कह दिया तो हाँ बस उसे पीटने ही बैठ गए, तो ये भी कोई एक अच्छा बिहेवियर थोड़ी ना है। इसका मतलब आप मेंटली फिट नहीं है, ठीक है? या फिर ज़रा सा कोई हो गया एग्ज़ाम्स में नंबर सही नहीं आए, पता चला हमने सोचा लाओ हम सुसाइड ही कर लेंगे, अब हमारा जीना ही बेकार हो गया है, अब हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। तो ये क्या है? ये आप मेंटली फिट नहीं है इस तरह से, ठीक है? तो फिजिकली तो जो बॉडी स्ट्रक्चर से दिखना है वो तो दिखना है, फिजिकल मतलब बाहर के अपीयरेंस से, ठीक है। दूसरा एक ये भी नहीं होना चाहिए बहुत ही पतले दिख रहे हैं, एकदम डंडी नज़र आ रहे हैं, और इतना भी नहीं कि इतने ओबेस हो गए हैं, खा खा के खा खा के इतने ओबेसिटी हो गई है कि आपसे इतनी छोटी सी एज में चला नहीं जा रहा है, तो ये भी एक मैटर है। तो फिजिकली, मेंटली और सोशल वेलबींग। सोशल वेलबींग का मतलब क्या है? आपके जिस समाज में आप रहते हैं वहाँ आपका क्या स्टेटस है, आप कैसे मतलब किस तरह से पेश आते हैं, आप मतलब उन लोगों से किस तरह से इंटरेक्ट करते हैं, ये सोशल वेलबींग है। पता चला आपके बारे में हमने जाके कुछ पता करा, भाई वो बच्चा कैसा है, तो पता चला अरे वो वो तो रोज़ गाली देता है, वो तो रोज़ चिल्लाता है, वो तो रोज़ हम पड़ोसियों को बुरा भला कहता है। तो आपका आस पास का भी तो सोशल वेलबींग बेटर होना चाहिए ना, तब तो कहेंगे आप हेल्दी। एक हेल्दी पर्सन वही होता है जो फिजिकली देखने में फिट हो, प्लस बॉडी के अंदर कोई उसके डिजीज़ ना हो, कोई बीमारी ना हो, फिजिकली फिट हो, प्लस मेंटली फिट हो, ठीक है। मेंटली फिट बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनके सिक्स पैक ऐप नहीं होंगे, मगर वो बहुत मेंटली स्ट्रांग होते हैं, चार चार घंटा पाँच पाँच घंटा पढ़ते हैं, या वो बहुत बड़े बड़े प्रेशर्स को परेशानी, उनकी फैमिली में कुछ चल रहा होता है, पेरेंट्स में कुछ झगड़ा चल रहा होता है, बट उसको भी स्टिल वो क्या करते हैं, मैनेज करते हैं, अपनी पढ़ाई पे फोकस करते हैं, उसको अपनी पढ़ाई के ऊपर नहीं आने देते या अपनी लाइफ को इफेक्ट नहीं होने देते। तो ये क्या हुआ, ये मेंटल एंड सोशल वेलबींग हुआ। तो हेल्थ की डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए, कंप्लीट स्टेट है पूरी एक इंसान की physical, mental and social wellbeing कैसी है, तभी वो पर्सन एक हेल्दी पर्सन कहलाता है। चलिए आगे जाते हैं। Disease, disease is a discomfort the body experience physically और मेंटली। डिजीज़ जो होता है वो बॉडी को क्या करते हैं, डिसकम्फर्ट फील कराती है, यानी हम जिस हम जिस फ्लो में चल रहे हैं ना वो फ्लो हमारा टूट जाता है, यानी हमें थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट फील होने लगता है, बीमार हो जाते हैं, लेट जाते हैं, उठा नहीं जाता है, चार पांच चीज़ें परेशानियां स्टार्ट हो जाती हैं। तो disease could be cause due to external और इंटरनल फैक्टर। और डिजीज़ होती कैसे, या तो कुछ इसके इंटरनल फैक्टर्स होते हैं या कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। या तो बाहर से कोई रीज़न होगा, हमारी लाइफस्टाइल ऐसी होगी जिसकी वजह से हम दावत दे रहे बीमारियों को, ठीक है। और या फिर हमारी लाइफ में किस तरह का है कि जैसे अभी इस टाइम कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो बच्चे क्या कर रहे हैं, कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो लोगों को समझाया जा रहा है प्लीज़ मास्क पहनिए, आप अपने हाथ में प्लीज़ सैनिटाइज़र यूज़ कीजिए, हो सके तो ग्लव्स पहनिए। मगर क्या है, लोग बस फैशन में मास्क पहनते हैं, अपने चिन के नीचे मास्क लगा लेते हैं, हो गया मास्क, भैया मास्क पहन लिया हमने। अरे भाई जब कोरोना वायरस को थोड़ी ना पता है, वो जब एंटर करेगा वो तो एंटर कर जाएगा, वायरस है वो तो। तो बहुत सारी चीज़ें होती है ना। चलिए डिजीज़ किस तरह की होती हैं? डिजीज़ दो तरह की होती हैं, ठीक है? एक होती है एक्यूट डिजीज़, एक होती है क्रॉनिक डिजीज़। एक्यूट डिजीज़ वो होती हैं जो कि बहुत last for a very short time, बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होती है, जैसे ज़ुकाम, ठीक है? जैसे ज़ुकाम होता है ना, वो होता है, ज़ुकाम होता है तो क्या करता है, उसमें थोड़ी देर के लिए बीमार रहते हैं, फिर एक दो तीन चार दिन में हार्डली सही हो जाता है। These disease can be fatal and are usually cause by an external agent, ठीक है? ये क्या होती है, एक्यूट डिजीज़ जो होती है उनमें बेसिकली क्या होता है कि ये बाहर के एजेंट की वजह से आती है, ठीक है? जैसे आपका वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, पैथोजन हो गया, ये सब। और ये कैसी डिजीजेज होती है, ये बहुत कम शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होती है। मैंने बताया ना, इनका बॉडी पे जो इम्पैक्ट होता है वो बहुत हल्का होता है, ये हमारी बॉडी को ज़्यादा डैमेज नहीं करती। जैसे आपको टॉन्सिलाइटिस हो गया, टॉन्सिल हो गया, तो अभी टॉन्सिल हुआ है तो थोड़े दिन में आपका टॉन्सिलाइटिस सही हो जाएगा, ये एक एक्यूट डिजीजेज है, ठीक है? चलिए आगे देखते हैं। Chronic diseases, chronic diseases are those which last for a long time. Chronic diseases याद रखिए बहुत लंबे समय तक रहती हैं। They take a lot of time to heal, और इन्हें बहुत वक्त लगता है बॉडी को हील करने में। और can be cause by any external और इंटरनल, और ये भी एक्सटर्नल और इंटरनल फैक्टर के रीज़न की वजह से भी होती हैं, ठीक है? तो क्रॉनिक डिजीजेज और एक्यूट डिजीज़ में डिफरेंस क्या है? एक्यूट डिजीज़ जो होती है वो लास्ट होती है, for last very short time के लिए होती है, ठीक है? और बॉडी को ज़्यादा डैमेज नहीं करती है। एजेंट उसके बाहर के भी और इंटरनल दोनों हो सकते हैं। और क्रॉनिक जैसे ट्यूबरक्लोसिस हो गया तो बहुत लंबी बीमारी चलेगी, उसका कोर्स भी बीमारी का बहुत लंबा होगा। कैंसर हो गया, ठीक है? तो बहुत सारी ये बीमारियाँ ऐसी हैं क्रॉनिक हैं, ये ये वक्त के साथ वक्त के साथ हमारी बॉडी को डैमेज करती चली जाती हैं और इनके डैमेज हील नहीं होता जल्दी। यानी कि अगर किसी को टीबी है तो वो ठीक तो हो जाएगा, मगर उसे प्रॉपर ठीक होने में बहुत लंबा वक्त लगता है, ठीक है? तो जो ज़्यादा लंबे वक्त तक रहती हैं वो आपकी क्रॉनिक डिजीजेज होती हैं, ठीक। चलिए तो एक last acute and chronic disease में डिफरेंस देख लेते हैं। Acute disease last for a short time, ठीक है, छोटे कम समय के लिए होती है। Chronic disease last for very long time, ये लंबे समय के लिए होती है। Such disease do not cause any major effect on our general health, कोई इतना मेजर इफेक्ट नहीं डालती एक्यूट डिजीज, जबकि ये हमारी बॉडी पे बैड इफेक्ट्स डालती हैं, ठीक है, जनरल हेल्थ की बेसिस पे। और देखिए may lead to the poor health, और हमारी हेल्थ को बर्बाद कर देती है। A person suffering from acute disease recover completely after cure. जब एक पर्सन बीमार होता है एक्यूट डिजीज़ से तो वो क्या करता है, दवा लेता है। आपने दवा लिया ज़ुकाम के लिए, आपने दवा लिया और उसके बाद आप ठीक हो गए, है ना। तो a person suffering from chronic disease generally does not recover completely, पूरी तरह वो कभी कम्प्लीटली रिकवर नहीं हो पाता। होते हैं बट वो भी कुछ परसेंट होते हैं जो अपना लाइफ स्टाइल उस तरह का मेंटेन करते हैं, जैसे डॉक्टर्स बताते हैं।
Since acute disease last for short time so they do not lead to loss of weight और फैटिग क्योंकि ज़ुकाम होता है तो ऐसा थोड़ी ना कि हमारा वज़न गिर गया। मगर अगर ट्यूबरक्लोसिस हो जाती है कैंसर हो जाता है, ऐसी बड़ी बड़ी बीमारियाँ हो जाती हैं तो उनमें क्या होता है कि उनके अंदर हमारी बॉडी में से वेट गिरने, वज़न हमारा क्या होता है, कम होना शुरू हो जाता है। और बहुत एडवर्स इफ़ेक्ट आते हैं, बहुत बैड इफ़ेक्ट हमारी बॉडी पे पड़ते हैं। They lead to the loss of the weight और फैटिग ठीक है? चलिए तो आज इसे इतना ही कंप्लीट करते हैं, कल हम इससे आगे का पोर्शन पढ़ेंगे, ठीक है? I hope you all are like this video अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करिएगा। कल हम लोग कॉजेज ऑफ डिजीजेस पढ़ेंगे, ठीक है? चलिए तो थैंक यू.